नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Safal Study IQ में आपका स्वागत है। ये है JSSC का ऑफिशियल साइट झारखंड कर्मचारी चयन आयोग। यहाँ पर मैं आप लोगों को इसलिए लेकर आया हूँ क्योंकि JSSC की ओर से एक बड़ी अपडेट आई है और ये बड़ी अपडेट है, एक नई वैकेंसी आई है। जी हाँ दोस्तों, JSSC में नई वैकेंसी क्या से रिलेटेड है, इन सारे चीज़ का डिस्कशन हम इस वीडियो में करने जा रहे हैं। देख सकते हैं यहाँ पर ADVERTISEMENT of Jharkhand scientific assistant competitive examination और इस, इसके तहत जो है बहुत सारी वैकेंसी हैं और अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग जो है आपकी शैक्षणिक योग्यता है, age लिमिट क्या है, आपकी सैलरी क्या होगी, कितने सारे फीस लगेंगे, कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं, इन सारी चीज़ का जो है पूरी विस्तृत जो है आप डिस्कशन बताया जाएगा इस वीडियो में। इसके बाद एग्जाम कब तक होने के चांसेस हैं, इसके सिलेक्शन प्रोसीजर क्या कुछ है, सारी चीज़ों का डिस्कशन किया जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर नोटिफिकेशन को हम लोग देखते हैं क्या कुछ दी गई है इस नोटिफिकेशन में। तो सबसे पहले यहाँ पर जो ADVERTISEMENT दी गई है, देख सकते हैं झारखंड कर्मचारी चयन आयोग, और यहाँ पर विज्ञापन संख्या zero one slash twenty twenty one छः दस दो हज़ार इक्कीस यानी छः अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस का है। और यहाँ पर देख सकते हैं वैज्ञानिक सहायकों के पदों पर भर्ती हेतु जो है झारखंड वैज्ञानिक सहायता प्रतियोगिता परीक्षा 2021 के लिए ऑनलाइन आवेदन जो है ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को दो हज़ार इक्कीस को ग्यारह बजे पूर्वाह्न से 25 अक्टूबर 2021 तक जो है ये ऑनलाइन आवेदन किया जाएगा, जिसमें जो है आपका ऑफिशियल साइट है J S S C dot N I C dot in. और इस, और इस नोटिस में आगे ये बात बताई गई, देख सकते हैं छब्बीस दस दो हज़ार इक्कीस तक जो है यहाँ पर आप भुगतान कर सकते हैं, यानी फी जो है जमा कर सकते हैं, फोटो हस्ताक्षर ये सब अपलोड करने का लास्ट डेट है ये छब्बीस और जो है सत्ताईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस तक जो है ये लिंक उपलब्ध रहेगा प्रिंट आउट के लिए। इसमें बहुत सारी जानकारियाँ हैं और रिक्तियाँ की संख्या कितनी है, बाकी तमाम जानकारी आगे आपको दी जा रही है। तो पूरा झारखंड कर्मचारी चयन आयोग का पूरा लेखा जोखा देख सकते हैं। यहाँ पर हम पूरे डिटेल्स के साथ बताएंगे इस वैकेंसी के बारे में। झारखंड वैज्ञानिक सहायक प्रतियोगिता परीक्षा नियमित रिक्ति JSSC 2021 रेगुलर वैकेंसी, और इस वैकेंसी से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट टर्म्स है इसको मैं जल्दी जल्दी बताता हूँ। देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पर बताइए परीक्षा शुल्क आठ सौ रुपया और आठ सौ रुपये ले ली जाएगी यहाँ पर जनरल और ओबीसी स्टूडेंट्स को, जबकि दो सौ रुपया शुल्क रखा गया है एस टी एस सी के लिए और महिला लोग के लिए। ठीक, यहाँ पर देख सकते हैं इंपॉर्टेंट नोटिस है, झारखंड राज्य के स्थानीय निवासी अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति कोटि के स्तर के कोटि अभ्यर्थी जो है रियायत दर पर परीक्षा का शुल्क लिए जाने का ये दो, दो सौ रुपया है, दो सौ रुपया एस टी एस सी और झारखंड के जो स्थानीय निवासी हैं जो एस टी एस सी लोग। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपका अलग अलग जो पोस्ट के लिए अलग अलग वैकेंसी है, इसके लिए यहाँ पर देख, देख सकते हैं, देख सकते हैं वैज्ञानिक सहायक अग्निशास्त्र के लिए जो है कुल चौदह पोस्ट हैं, जिसमें यहाँ पर अनारक्षित यानी जनरल कैटेगरी के लिए, और यहाँ पर है अनुसूचित जनजाति यानी जो है एसटी के लिए फोर पद और एससी के लिए one, B C one, B C two के लिए देख सकते हैं एक एक पोस्ट है, और ई डब्ल्यू एस के लिए भी एक पोस्ट है। नेक्स्ट जो पोस्ट है वह वैज्ञानिक सहायक भौतिकी का पोस्ट है, जिसमें यहाँ पर जनरल का देख सकते हैं, फिर आप देख सकते हैं एसटी का देख सकते हैं, एससी का B C one, B C two का पोस्ट, कुछ भी नहीं है और टोटल जो है फोर पोस्ट है इसके लिए। नेक्स्ट जो वैकेंसी है वो है वैज्ञानिक सहायक सामान्य सामान्य जो है रसायन के लिए। इसमें भी कुल फोर पोस्ट हैं, जिसमें जनरल के लिए टू है और यहाँ पर एसटी के लिए वन है और बीसी वन के लिए वन पोस्ट है। नेक्स्ट पोस्ट है वो है वैज्ञानिक सहायक विष विज्ञान, जिसमें जो है टोटल फोर्टीन पोस्ट है। इसके लिए जो है आपका जनरल के लिए सिक्स, एसटी के लिए फोर, एससी के लिए वन, बीसी वन के लिए वन, बीसी टू के लिए वन पोस्ट है और ईडब्ल्यूएस के लिए भी वन पोस्ट है। इसमें वैज्ञानिक सहायक नारकोटिक्स का यहाँ पर वैकेंसी है, जिसमें कुल दो पद हैं, एक है जनरल के लिए दूसरा है एसटी के लिए। अगला जो वैकेंसी है वो है वैज्ञानिक सहायक विस्फोटक का, जिसमें कुल जो है सिक्स पोस्ट है, जिसमें तीन है आपका जनरल का, एक है आपका एसटी, फिर एक है एससी के लिए, एक है बीसी वन के लिए। नेक्स्ट जो आपका पोस्ट है वैज्ञानिक सहायक जीव विज्ञान के लिए, जिसमें आपका कुल एक पोस्ट है जो भी जनरल वाले लोग के लिए है। नेक्स्ट आपका पोस्ट है देखते हैं वैज्ञानिक सहायक डीएनए के लिए, कुल है दो पोस्ट, एक है जनरल के लिए, दूसरा है एसटी के लिए। अगला जो वैकेंसी है वह वैज्ञानिक सहायक लाइट डिटेक्शन के लिए, लाइट डिटेक्शन, और यहाँ पर कुल पोस्ट तीन है, जिसमें जनरल के लिए दो है और एक है एसटी के लिए। नेक्स्ट जो आपका वैकेंसी है वो है वैज्ञानिक सहायक फोटोग्राफी के लिए, जिसमें कुल थ्री पोस्ट है और दो पोस्ट है जनरल के लिए, एक है एसटी के लिए। नेक्स्ट है वैज्ञानिक सहायक साइबर फोरेंसिक का, जिसमें पांच पोस्ट है, तीन है आपका जनरल के लिए, एक है एसटी के लिए और एक है बीसी वन के लिए। अगला जो वैकेंसी है वैज्ञानिक सहायक फोरेंसिक इंजीनियरिंग एवं उपकरण, इसके लिए कुल एक पोस्ट है जो जनरल के लिए आपका रखा गया है। और अगला जो वैकेंसी है वैज्ञानिक सहायक डॉक्यूमेंट, जिसमें कुल तीन पोस्ट है, दो है जनरल के लिए, एक है एसटी के लिए। तो तमाम पोस्ट के लिए क्या कुछ शैक्षणिक योग्यता रखी गई है, चलिए आपको दिखाते हैं। पर देख सकते हैं पदनाम, सबसे पहले पोस्ट का नाम, फिर जो आपका ग्रेड पे यानी आपका सैलरी कितना मिलेगी, शैक्षणिक योग्यता, फिर अनिवार्य योग्यता क्या मांगी गई है। तो सबसे पहले वैज्ञानिक सहायक अग्निशास्त्र का, और वहाँ पर जिस तरह का सीरियली था उसी सीरियली से हम बताते जा रहे हैं, आपका जिसमें होगा आप देखिएगा। किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से आपका जो है भौतिकी यानी जो फिजिक्स में अथवा मैथ्स में जो है एमएससी होना चाहिए, और फोरेंसिक साइंस में एमएससी करने वाले बीएससी भौतिकी या बीएससी से जो है मैथ्स और फिजिक्स में जो है ग्रेजुएट करने वाले भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। और जो है इसके साथ साथ आपका जो है झारखंड सरकार या भारत सरकार के से निबंधित किसी भी संस्थान से आपको कंप्यूटर का सिक्स छः माह का जो है डीसीए होना चाहिए। और यहाँ पर जो रखी गई है उसका मतलब है कि पेपर वन जो पेपर होगा वो आपको से लिया जाएगा, उसमें थर्टी परसेंट अंक लाना अनिवार्य है क्वालिफाइंग के लिए। बस पेपर वन जो है क्वालिफाइंग नेचर का होगा, जिसमें कंप्यूटर से, से रिलेटेड जो है पचास क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें आपको थर्टी परसेंट उसका लाना है, वो क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा, वो बचा बताया जा रहा है। हर में रहेगा एक दो छोड़ के आगे बताते जाएंगे। वैज्ञानिक सहायक भौतिकी का पोस्ट है, ग्रेड पे बताया गया है। यहाँ पर आपका जो शैक्षणिक योग्यता है वो 55, कम से कम 55 परसेंट अंकों के साथ जो है भौतिकी में एमएससी होना चाहिए। इसके अलावा आपका जो है 55 परसेंट अंकों के साथ फोरेंसिक साइंस में एमएससी है, स्नातक स्तर का आपका बीएससी है, तो आप इसे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब सेम चीज़ मांगा गया है डीसीए सर्टिफिकेट और यहाँ पर सेम चीज़ पत्र पेपर वन में जो है आपको कम से कम थर्टी परसेंट अंक लाना होगा। कुल जो है पेपर वन से फिफ्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे कंप्यूटर से रिलेटेड। नेक्स्ट आपका पोस्ट है वैज्ञानिक सहायक केमिस्ट्री रसायन रसायन सामान्य रसायन का, जिसमें आपका ग्रेड पे देख सकते हैं और कम से कम इसमें 55 परसेंट अंकों के साथ केमिस्ट्री में आपका एमएससी होना चाहिए या फिर 55 परसेंट अंकों के साथ फोरेंसिक साइंस में एमएससी होना चाहिए। बीएससी केमिस्ट्री वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। सेम चीज़ आपको जो डीसीए मांगा गया है, इसमें सिक्स मंथ्स का आपका कोर्स होना चाहिए डीसीए का और किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से। उसके बाद पेपर वन का भी इसमें भी जिक्र किया गया, जिसमें आपको कुल पचास परसेंट का थर्टी परसेंट अंक लाना अनिवार्य है। नेक्स्ट जो है वैज्ञानिक सहायक विष विज्ञान, इसके लिए ग्रेड पे आप देख सकते हैं। इसमें जो शैक्षणिक योग्यता मांगी गई है कम से कम 55 परसेंट यानी पचपन प्रतिशत अंकों के साथ रसायन शास्त्र यानी केमिस्ट्री में आपका एमएससी होना चाहिए अथवा इसके अलावा जो है पचपन प्रतिशत अंकों के साथ फोरेंसिक साइंस में एमएससी होना चाहिए और आपका बीएससी में भी जो है केमिस्ट्री एज ए सब्जेक्ट रहा हो। डीसीए मांगी गई है, छः महीना का जो है डीसीए का सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके अलावा जो है आपका पेपर वन का जो पूछा जाएगा पेपर वन, उसमें जो कम, जिसमें कंप्यूटर एवं संचालन से संबंधित प्रश्न रहेंगे, कुल पचास प्रश्न रहेंगे, उसमें आपका जो है थर्टी परसेंट अंक लाना अनिवार्य होगा। देखिए ये चीज़ मैं बार बार नहीं बताऊंगा क्योंकि सभी में ये सेम चीज़ रहेगी, एक दो छोड़ के जो वहाँ पर मैं बता बता दूंगा। वैज्ञानिक सहायक नारकोटिक्स का पद है, सैलरी देख सकते हैं और कम से कम 55 परसेंट अंकों के साथ केमिस्ट्री में आपका एमएससी होना चाहिए। नेक्स्ट चीज़ वही है जो ऊपर में थी, केमिस्ट्री में आपका जो है बीएससी और जो है फोरेंसिक साइंस में एमएससी होना चाहिए। सेम चीज़ छः माह का डीसीए होना चाहिए और वही पेपर वन में आपको पचास परसेंट में थर्टी परसेंट अंक लाना होगा। वैज्ञानिक सहायक विस्फोटक का पोस्ट है, जिसमें जो है केमिस्ट्री में एमएससी होना चाहिए या फिर जो है बीएससी केमिस्ट्री के, के साथ फोरेंसिक साइंस में फोरेंसिक साइंस में एमएससी होना चाहिए 55 परसेंट अंकों के साथ। डीसीए मांगी गई, इसमें भी डीसीए मांगी गई है और पेपर वन में आपको जो है कुल पचास प्रश्नों का कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें थर्टी परसेंट अंक लाना अनिवार्य है। नेक्स्ट जो आपका देख सकते हैं वैकेंसी है वैज्ञानिक सहायक जीव विज्ञान का, सैलरी यहाँ पर बताई गई है और इसमें जो है पचपन प्रतिशत अंकों के साथ जंतु विज्ञान, जीव विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, मॉलिक्यूलर साइंस या फिर biotechnology, micro biology, life science, इन सब में जो है 55 परसेंट अंकों के साथ अगर आपका एमएससी है आप अप्लाई कर सकते हैं। या फिर फोरेंसिक साइंस में एमएससी है, बीएससी है आपका biology, chemistry, sorry zoology, botany, ये सब में, इन सारे पोस्ट में तो आप जो है इसके लिए एप्लीकेबल है, यानी आप अप्लाई कर सकते हैं। डीसीए मांगा गया है। आगे ये सेम चीज़ है, पेपर वन में जो है कंप्यूटर से रिलेटेड प्रश्न पूछा जाएगा, थर्टी परसेंट लाना अनिवार्य है।
नेक्स्ट जो वैकेंसी है वैज्ञानिक सहायक डीएनए, इसके लिए जो आपका सैलरी यहाँ पर दी गई है 55% अंकों के साथ। सेम चीज़ जो ऊपर में थी कि इसमें जीव विज्ञान हो, जीव रसायन हो, वनस्पति विज्ञान हो, मोलिकुलर साइंस हो, बायोटेक्नोलॉजी हो, माइक्रो बायोलॉजी हो, लाइफ साइंस हो, इस सब में एमएससी होना चाहिए। फिर या फिर 55% अंकों के साथ फोरेंसिक साइंस में एमएससी होना चाहिए। बीएससी में आपका जो ये सारे सब्जेक्ट होना चाहिए जो ऊपर में हमने बता दिया, डीसीए होना चाहिए। और फिर अनिवार्य योग्यता में पेपर वन में आपको कंप्यूटर से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाएंगे, थर्टी परसेंट अंक लाना अनिवार्य है। नेक्स्ट है आपका वैकेंसी वैज्ञानिक सहायक लाइट डिटेक्शन का, यहाँ पर आपका सैलरी बताई गई है 55% अंकों के साथ एमएससी होना चाहिए मनोविज्ञान में या फिर फोरेंसिक साइंस में आपका एमएससी होना चाहिए। बीएससी बीए वाले भी एप्लीकेबल है। और इसमें जो आपका छः माह का डीएसए सर्टिफिकेट मांगा गया है और फिर पेपर वन में जो है पचास परसेंट पूछे जाएंगे कंप्यूटर से रिलेटेड, जिसमें थर्टी परसेंट अंक लाना अनिवार्य है। सेम चीज़ है वैज्ञानिक सहायक फोटोग्राफी, सैलरी यहाँ पर दी गई है पचपन प्रतिशत अंकों के साथ भौतिकी यानी फिजिक्स में एमएससी होना चाहिए। सेम चीज़ बीएससी फिजिक्स प्लस जो है फोरेंसिक साइंस में एमएससी पचपन प्रतिशत अंकों के साथ डीसीए सर्टिफिकेट होना चाहिए। यहाँ पर जो है कंप्यूटर से रिलेटेड प्रश्न का बात किया गया। वैज्ञानिक सहायक साइबर फोरेंसिक का बात यहाँ पर की गई है, सैलरी यहाँ पर दी गई है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पर देख सकते हैं किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से पचपन प्रतिशत अंकों के साथ एमसीए होना चाहिए यानी मास्टर इन कंप्यूटर एप्लीकेशंस, या फिर आईटी होना चाहिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, या फिर कंप्यूटर साइंस में आपका बीई या फिर बीटेक होना चाहिए। और ऊपर का में जो भी नियम था डीसीए वाला हो या फिर पेपर वन में पत्र वन में कंप्यूटर से रिलेटेड प्रश्न जो पूछे जाएंगे उसमें आपका थर्टी परसेंट अंक लाना अनिवार्य था, वो चीज़ यहाँ पर लागू नहीं है इस पोस्ट के लिए। नेक्स्ट जो वैकेंसी है वो है वैज्ञानिक सहायक फोरेंसिक इंजीनियरिंग एवं उपकरण, सैलरी यहाँ पर दी गई है। और इसमें भी जो है कम से कम पचपन प्रतिशत अंकों के साथ इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण बी में जो है बी या बीटेक या फिर एमएससी होना चाहिए। ऊपर का जो भी नियम है वो लागू यहाँ पर नहीं है, यानी डीसीए सर्टिफिकेट का जरूरत नहीं है। वैज्ञानिक सहायक डॉक्यूमेंट सैलरी पचपन प्रतिशत अंकों के साथ केमिस्ट्री में एमएससी होना चाहिए या फिर फोरेंसिक साइंस में एमएससी होना चाहिए। बीएससी में आपका फिजिक्स या फिर केमिस्ट्री होना चाहिए। डीसीएस सर्टिफिकेट मांगी गई है, इसमें भी पेपर वन में आपका थर्टी परसेंट अंक लाना अनिवार्य होगा, जिसमें जो आपका पचास परसेंट पूछे जाएंगे। और इसके लिए जो आपका देख सकते हैं age लिमिट यहाँ पर न्यूनतम करना जो है एक अगस्त दो हज़ार इक्कीस से की जाएगी। आगे जो न्यूनतम जो उम्र सीमा इक्कीस वर्ष है और अधिकतम जो है जनरल वालों लोग के लिए पैंतीस वर्ष, ईडब्ल्यूएस के लिए पैंतीस वर्ष, बीसी टू के लिए सैंतीस वर्ष, महिला लोग के लिए अड़तीस वर्ष और जो है चालीस वर्ष मांगा मांगा गया है एस टी एस सी पुरुषों के लिए। नेक्स्ट चीज़ है कि इसका एग्जाम किस तरह से होगा, तो जी हाँ, इसमें दो प्रकार, इसमें जो पीटी प्लस मेंस दो एग्जाम्स होगी। पीटी जो है ये क्वालिफाइंग नेचर का होगा, मेंस का जो अंक जोड़ा जाएगा जिसमें पेपर टू का बस जोड़ा जाएगा, पेपर वन का नहीं। तो चलिए डिटेल के साथ आपको बताते हैं पीटी मेंस के लिए। सबसे पहले प्रारंभिक परीक्षा ली जाएगी जिसमें जो है कुल 120 प्रश्न रहेंगे, दो घंटे का एग्जाम होगा। और ये जो एग्जाम होगा एमसीक्यू टाइप का होगा जिसमें कुल चार ऑप्शन रहेंगे, कोई एक सही होगा।
और इस एमसीक्यू में से कुल 120 प्रश्न रहेंगे, जिसमें से अंकों का विभाजन कुछ इस तरह से किया गया है। सामान्य अध्ययन यानी GK GS से कुल 30 प्रश्न रहेंगे। सामान्य विज्ञान यानी जो है जनरल साइंस से 20 प्रश्न रहेंगे, यानी देख सकते हैं थर्टी प्लस ट्वेंटी ये कुल मिलाकर फिफ्टी प्रश्न यहीं से हो जाते हैं। सामान्य गणित का बीस प्रश्न और रीजनिंग से बीस प्रश्न और झारखंड से जो है तीस प्रश्न पूछे जाएंगे, कुल मिला के एक सौ बीस प्रश्न होते हैं। तो इसमें नेगेटिव मार्किंग भी रखी गई है, एक सौ बीस कुल प्रश्न रहेंगे और एक प्रश्न का चार नंबर दिया जाएगा और जो गलत उत्तर होने पर एक अंक की कटौती की जाएगी। यहाँ पर यानी आपका कुल जो फुल मार्क्स होगा आपका पीटी में वो होगा तीन सौ साठ नंबर का, तीन सौ साठ नंबर का आपका फुल मार्क्स पर आपको जो है ये पीटी ली जाएगी। नेक्स्ट जो आपका होगा दूसरा, इसमें आप क्वालिफाई करते हैं तो आपको जो है मेंस के लिए बुलाया जाएगा। पीटी का क्या कुछ syllabus है यहाँ पर देख सकते हैं, पूरा डिटेल के साथ यहाँ पर दी गई। मेंस के लिए, मेंस के लिए देख सकते हैं दो पेपर रहेगी मुख्य परीक्षा में, और दो पेपर में पहला हुआ पेपर वन और दूसरा हुआ पेपर टू। पेपर वन में सिर्फ और सिर्फ जो है कंप्यूटर ज्ञान एवं संचालन से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे और इसमें ये सारे पोस्ट के लिए एप्लीकेबल नहीं है, जहाँ पर मैंने बता दिया था थर्टी परसेंट थर्टी परसेंट जो मैंने कह रहा था, जिसमें ये सारे पोस्ट के लिए जो है वो पेपर वन एप्लीकेबल हैं जिसमें क्वालिफाइंग नेचर का है। लेकिन दो पोस्ट हैं जिसमें पेपर वन से जो आपको नहीं देना पड़ेगा, यानी पेपर वन उसके लिए नहीं है। किन दो पोस्ट के लिए तो देख सकते हैं वैज्ञानिक सहायक साइबर फोरेंसिक का और दूसरा है वैज्ञानिक सहायक फोरेंसिक इंजीनियरिंग एवं उपकरण का। इसमें जो है आपका पेपर वन से जो है प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे, यानी पेपर वन इन लोगों को नहीं देना होगा। इतनी जानकारी थी दोस्तों, डिटेल के साथ आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं। बाकी देख सकते हैं यहाँ पर कंप्यूटर पेपर वन जिन लोगों का है उन लोगों से देख सकते हैं क्या पूछा जाएगा। तो संबंधित पद की सेवा नियमावली में यथाविहित कंप्यूटर ज्ञान एवं संचालन की परीक्षा इस पत्र में के अधीन ली जाएगी। इस पत्र के अधीन जो है विंडो, एमएस ऑफिस, इंटरनेट तथा ईमेल इत्यादि से संबंधित एमसीक्यू यानी बहुविकल्पिक उत्तरित 50 प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसका कम से कम आपको 30 परसेंट अंक लाना अनिवार्य होगा। और ये जो है परीक्षा एक घंटे की होगी, कुल 50 प्रश्न पूछे जाएंगे। ठीक, पेपर टू बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसी से आपका जो है कह सकते हैं आपका मेरिट बनेगी। और यहाँ पर देख सकते हैं संबंधित आपका जो भी पद है, आपका जो भी सब्जेक्ट है, केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, जिससे संबंधित आप जो है जिस पद के लिए आप भर रहे हैं उस पद से रिलेटेड जो आपका कुल 100 प्रश्न पूछे जाएंगे यहाँ पर। और ये जो एग्जाम होगी वो दो घंटे की होगी। कितने की? दो घंटे की होगी। और यहाँ पर अच्छी तरह से बताई गई, देख सकते हैं पेपर वन जो कंप्यूटर ज्ञान एवं संचालन है इसकी न्यूनतम अर्हता तीस परसेंट रखी गई है। और ये आप अगर पार करते हैं तभी जो आपका पेपर टू का जो मूल्यांकन किया जाएगा। ये साफ साफ यहाँ पर लिखी हुई है। और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि पेपर टू में कुल प्राप्त अंकों तथा पदों के विकल्प के आधार पर मेधा सूची का गठन किया जाएगा। यानी पेपर टू के आधार पर जो है ये आपका मेरिट लिस्ट बनेगा, पेपर वन बस क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा। ठीक, और तो ये थी दोस्तों इस पोस्ट के लिए कुछ बेसिक सी जानकारी। इसके अलावा अगर कुछ डाउट आती है आपके मन में तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, ताकि उस डाउट को आपको क्लियर करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा जब भी फॉर्म फिलअप शुरू होगी तो आप स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाएंगे कि किस तरह से फॉर्म फिलअप करना है, कौन लोग कर सकते हैं कौन नहीं कर सकते हैं। इससे रिलेटेड अगर आपके मन में कुछ भी अगर आ, समस्या उत्पन्न हो रही है, कुछ आपके मन में कुछ क्वेश्चन क्रिएट हो रही है, तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, उसका जवाब आपको जरूर मिलेगा। धन्यवाद दोस्तों, जोहार।